बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। Welcome to my channel good kitchen. कैसे हैं आप सब लोग? आज एक बार फिर आपके साथ शेयर करूंगी बेहद जूसी और बेहद टेस्टी pulao की रेसिपी, जो इतने कम बजट में इतने टेस्टी pulao बनकर रेडी हो जाएगा कि आप biryani को भी भूल जाएंगे, क्योंकि इसका जायका biryani को भी पीछे छोड़ देगा। तो आप इसे मेरे तरीके से बनाइए, इंशाअल्लाह आपको रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। तो वीडियो को एंड तक देखिए, वीडियो को लाइक और हमारे चैनल Good Kitchen को सब्सक्राइब कर दीजिए। बेल का आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली हमारी तमाम नई वीडियो आपको बआसानी मिल सके। तो आइए रेसिपी को हम करते हैं स्टार्ट। तो एक पतीली में मैंने शामिल कर दिया है हाफ़ कप के बराबर ऑयल, दो अदद बड़े साइज़ की प्याज काट के इसे शामिल कर दिया है। प्याज को हमने गोल्डन कलर का फ्राई करना है, क्योंकि हम वाइट pulao रेडी नहीं कर रहे, बल्कि हम थोड़ा सा कलरफुल pulao को रेडी कर रहे हैं। तो प्याज हमारी यहाँ पर गोल्डन हो चुकी है। थोड़ी सी क्वांटिटी में हम प्याज को निकाल लेंगे और आपको बाद में बताएंगे कि इसे हमने कब डालना है। अब हम इसमें शामिल करेंगे फ्रेश कुटा हुआ ginger garlic paste one tablespoon. अच्छे से इसे दो से तीन मिनट फ्राई कर लेंगे ताकि इसका जो कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए। अब मैं शामिल करूँगी सफ़ेद ज़ीरा एक चम्मच, चार से पाँच लौंग, दालचीनी, काली मिर्च, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, बादियान का फूल और जाय जायफल। तो इन तमाम मसालों को हमने, खड़े मसालों को हमारे प्याज में डालकर एक से दो मिनट अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अब मैं इसमें शामिल कर दूंगी चिकन। चिकन हमारे पास बोनलेस है, आप हड्डी वाला चिकन भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चिकन डालने के बाद इसे हमने तीन से चार मिनट अच्छे से फ्राई करना है ताकि चिकन का पानी जो है वो अच्छे से खुश्क हो जाए और चिकन में एक अच्छा सा फ्लेवर आ जाए। मसाले शामिल करेंगे, धनिया powder one teaspoon, one tablespoon नमक, वन टेबलस्पून लाल मिर्च और हाफ़ टी स्पून के बराबर हम इसमें शामिल कर देंगे हल्दी पाउडर। इन मसालों को डालकर हम अच्छे से भून लेंगे ताकि मसाले का जो कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए। तो तकरीबन भूनते हुए हमें यहाँ पर पाँच से छः मिनट हो चुकी हैं। अब मैं इसमें डालूँगी दो अदद टमाटर का पेस्ट। तो टमाटर आपको पेस्ट बनाकर ही शामिल करना है और साथ ही इसमें मैं शामिल कर दूँगी आलू। अच्छे से इसे हम मिक्स कर लेंगे। तो हमारा जो मसाला है अच्छे से भुन चुका है। अब मैं इसमें शामिल कर दूँगी दही। दही को हमने फेंट कर शामिल करना है। दही शामिल करने के बाद इसे हम अच्छे से भून लेंगे और इसमें मैं शामिल कर दूँगी दो कप के बराबर पानी।
पानी शामिल करने के बाद इसे हम कवर करके तकरीबन 20 से 25 मिनट के लिए पकाएंगे ताकि चिकन और हमारे जो आलू हैं अच्छे से कुक हो जाएं। तो अब मैं इसमें शामिल करूँगी चावल। चावल हमारे पास 300 ग्राम है। इसे मैंने भिगो दिया था आधे घंटे पहले। चावल शामिल करने के बाद अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। तो देखिए, चावल को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब मैं इसमें डालूँगी 3 से 4 का हरी मिर्च, क्योंकि इसका फ्लेवर बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। और हमारे जो चावल का पानी है वो ड्राई हो चुका है। तो इस स्टेज में मैं शामिल करूँगी बारीक कटी कटा हुआ पुदीना, बारीक कटा हुआ हरा धनिया और जो प्याज हमने निकाल ली थी थोड़ी सी क्वांटिटी में, इसे हम ऊपर से डाल देंगे। अब इसे कवर करके हम तकरीबन 10 से 15 मिनट पकाएंगे ताकि हमारे जो चावल हैं अच्छे से कुक हो जाएं। तो देखिए माशाल्लाह हमारा जो pulao है बनकर रेडी हो चुका है। इसे मेरे तरीके से बनाइए और बहुत ही जायकेदार बनकर ये रेडी हो जाएगा। इसे बनाने के बाद आप biryani को भी भूल जाएंगे। घर में आ जाए अचानक से गेस्ट तो इतनी आसान से pulao की Recip जो झटपट से रेडी हो जाएगी। तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो कैसी लगी आपको हमारी ये pulao की Recip, हमें कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Recip अच्छी लगे लाइक और हमारे चैनल Good Kitchen को कर दीजिए सब्सक्राइब। हमें अपनी दुआ में ढेरों ढेर शामिल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।